चलिए तो हम लोग सीखने वाले हैं फाइंड द स्क्वायर, वर्ग ज्ञात करें। कैसे एक MAGIC TRICK के थ्रू किसी भी संख्या का वर्ग, चाहे वो संख्या दो अंक का हो चाहे वो संख्या तीन अंक का हो, सुपर MAGIC TRICK के थ्रू हम कैसे किसी भी संख्या का वर्ग ज्ञात कर सकते हैं, आज हम आपको सिखाने वाले हैं। तो यहां पर देखिएगा, पहले हम आपको टाइप बाय टाइप सिखाएंगे। पहले दो अंक वाली संख्या का वर्ग सिखाएंगे, तुरंत आपको तीन अंक वाली संख्या का वर्ग सिखाएंगे और यकीन मानिए एक बेहतर, एक बहुत ही खतरनाक कॉन्सेप्ट आपको देंगे जो हर परीक्षा में आपके लिए रामबाण साबित होगा। अच्छा, ये जो हमारा बुक बना है ना, इसके अंदर भी फाइंड द स्क्वायर के ऊपर बहुत बड़ी चर्चा की गई है, बहुत सारे प्रश्न को डाला गया है। तो ये बुक बहुत ही शानदार है जो Amazon पे आ चुकी है और ये बात आपको भी पता है। तो आप टाइप बाय टाइप पढ़िए कि सर फाइंड द स्क्वायर में टाइप वन में क्या पढ़ना है, ठीक है। टाइप, टाइप में वन में पढ़ना है कि जब इकाई अंक पर क्या हो, ठीक है, इकाई अंक पर जो हो, जस्ट अ सेकेंड, हाँ, आपका जो टाइप वन में पढ़ना है वो पढ़ना है कि इकाई अंक जो है वो जीरो हो। समझिए, एक बेहतर, एक बच्चा भी इस चीज को आज सीख जाएगा अगर वो पूरा क्लास देखता है, पूरा वीडियो देखता है तो। इकाई अंक पर जीरो हो, जैसे दस का स्क्वायर, बहुत ही आसान तरीके से हम बताएंगे, बीस का, तीस का, कुछ भी लिख लीजिए, पचास का स्क्वायर, सत्तर का स्क्वायर, अस्सी का स्क्वायर। अभी पहले इतना सीखिए। देखिए सभी संख्याओं के अंत में जीरो है तो आपको क्या करना है कि कॉमन क्या दिख रहा है कि सर सबके अंक में अंत में जीरो है, तो पहले जो जीरो के अलावा क्या है, एक है, तो एक का स्क्वायर एक होगा, और अगर यहाँ एक अंक है तो आगे दो अंक लिख दीजिए, स्क्वायर करने के बाद डबल हो जाता है। दो, जैसे बीस का स्क्वायर है तो पहले दो का स्क्वायर चार लिख दीजिए, और यहाँ एक अंक है तो इसका डबल कर दीजिए दो अंक। तीस का स्क्वायर करना है तो तीन का स्क्वायर नौ है और एक है तो यहाँ डबल जीरो कर दीजिए। पाँच का स्क्वायर पच्चीस होगा और एक जीरो है तो यहाँ डबल जीरो कर दीजिए, और सात का स्क्वायर उनचास होगा, एक है तो यहाँ डबल जीरो कर दीजिए, और आठ का स्क्वायर चौंसठ है तो यहाँ एक है तो डबल जीरो कर दीजिए। इस तरीके से आप किसी भी संख्या का स्क्वायर कर सकते हैं जब इकाई अंक पर जीरो। जैसे थोड़ा सा लेवल और बढ़ाएं, जैसे हम अस्सी तक आए, मान लीजिए हमको अगर नब्बे का स्क्वायर करना हो, नब्बे छोड़िए भाई, अगर हमको सौ का स्क्वायर करना हो, एक सौ तीस का स्क्वायर करना हो, एक सौ पचास का स्क्वायर करना हो, हमको अगर दो सौ का स्क्वायर करना हो, हमको अगर तीन हज़ार का स्क्वायर करना हो, और हमको अगर पाँच हज़ार का स्क्वायर करना हो, तब कैसे करें, ठीक है, तब कैसे करेंगे? तो बहुत ही आसान मेथड है बाबू कि नब्बे का स्क्वायर में नौ है तो नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी, और यहाँ एक जीरो है तो उसका जस्ट डबल दो जीरो। सौ में या तो आप दस का स्क्वायर करिए या तो एक का स्क्वायर, एक का स्क्वायर एक, अगर एक लीजिएगा तो यहाँ दो जीरो है, दस लीजिएगा तो एक जीरो, तो दस का स्क्वायर सौ करके दो को जीरो बैठाइए, या एक का स्क्वायर एक, यहाँ दो है तो दो का डबल दो का चार।
यहाँ देखिए 130 में 13 का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर, 13 का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, यहाँ एक जीरो इधर डबल जीरो। पंद्रह का स्क्वायर में पंद्रह का स्क्वायर होता है 225 और यहाँ एक जीरो है तो डबल जीरो। यहाँ देखिए आप ऐसे भी कर सकते हैं कि सर दो का स्क्वायर हुआ चार और यहाँ दो जीरो है तो एक दो तीन चार जीरो, बहुत ही सिंपल वे में। तीन का स्क्वायर होता है नौ, यहाँ तीन जीरो है तो एक दो तीन चार पाँच छः जीरो, जस्ट डबल। पाँच का स्क्वायर हो गया पच्चीस और यहाँ तीन जीरो है तो छः जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः। आप इस तरीके से प्रश्नों को जब इकाई अंक पर जीरो हो तो स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ तक आप सीख चुके हैं, यस या नो में जवाब दीजिए सब लोग। सब लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि सर बिल्कुल सीख चुके हैं और बहुत अद्भुत तरीके से आपका स्क्वायर सीख चुके हैं और बहुत बेहतरीन है। अगर आप संघर्ष बैच से मैथ और रीजनिंग की तैयारी करते हैं तो आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। अपने दोस्तों को भी बता दीजिए कि सर राहुल सर का जो एप्लीकेशन है वो उसका नाम है DREAM CLASSES OFFICIAL, Play Store पे मिल जाएगा, वरना आप हमारी किसी भी वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन से एप्लीकेशन का लिंक ले सकते हैं। प्ले स्टोर में सर्च करवाना है DREAM Classes Official एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रजिस्टर करके पेड कोर्स के अंदर जाइएगा तो पेड कोर्स के अंदर कॉम्पिटेटिव का सेक्शन मिलेगा जिसमें आपको संघर्ष बैच दिखेगा। और बोलिए कि भाई नया बैच है, आज से ही शुरू हुआ है। जी हाँ, आज कल से ही शुरू हुआ है ना ये बैच, तो आज कल से ही शुरू हुआ है और पूरा एक साल चलेगा। 499 बिल्कुल फीस है, 800 बैच की फीस है, लेकिन अभी 300 कम कर दिया गया, ऑफर में है। तो अपने दोस्तों को भी यहाँ तक लेकर आइए और बैच को बिल्कुल ज्वाइन करवाइए। एक नई ऊर्जा का संचार इस बैच में हम आपको भरेंगे और बहुत आनंद मिलेगा। संघर्ष बैच जो एक बार पढ़ लेगा ना, यकीन मानिए वो हर एग्जाम को क्रैक कर सकता है, चाहे वो रेलवे का हो, एसएससी का हो, डिफेंस का हो, चाहे वो बच्चा सीजीएल ही क्यों ना देने जाए, यकीन मानिए एक भी मैथ और रीजनिंग नहीं छूटेगा। हम उस लेवल तक पढ़ाएंगे, ये वादा है मेरा। चलिए ये तक हो गया टाइप वन। टाइप टू में क्या करना है बच्चों, ठीक है, एकदम अभी थोड़ा सीरियस होकर अच्छे से समझा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। टाइप टू में क्या करना है कि जब आपको स्क्वायर ज्ञात करना हो और इकाई अंक पर पांच हो, यूनिट डिजिट क्या हो, इकाई अंक क्या हो, फाइव हो, तब कैसे बनेंगे। फाइव हो यानी पंद्रह का स्क्वायर, पच्चीस का स्क्वायर, पैंतीस का स्क्वायर, पैंतालीस का स्क्वायर, पचपन का स्क्वायर, कुछ भी लिख सकते हैं, पचहत्तर का स्क्वायर, पचासी का स्क्वायर, अच्छा पैंसठ छूट गया, कोई बात नहीं, यहाँ लिख दो भाई पैंसठ का स्क्वायर। आइए अगर इस तरह के प्रश्न आपको फाइंड आउट करना है, जैसे देखिए ये डायरेक्ट एग्जाम में तो नहीं पूछेगा, हमें भी पता है, और अगर पूछेगा भी तो आप भी बनाओगे, आपका बगल वाला भी बनाएगा, ये बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। लेकिन आपके और उसमें समय की बहुत बड़ी, बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाएगा। हो सकता है आप दो सेकंड में और वो दस सेकंड में, तो आठ सेकंड बचा ना, कुछ और कर लेंगे आठ सेकंड में, ठीक है।
ठीक है, आइए देखिए एक सुपर MAGIC TRICK के थ्रू अगर पंद्रह का स्क्वायर करना हो तो आप इस टाइप टू में क्या देख रहे हैं सर? टाइप टू में हम देख पा रहे हैं कि सबके इकाई अंक पर पांच हो, है ना। कॉमन क्या है, सबके यूनिट डिजिट में इकाई अंक में पांच है। अच्छा, ये बैच आपको पता है कि संघर्ष बैच बिल्कुल अभी पंद्रह पंद्रह फरवरी ना, हाँ पंद्रह फरवरी से शुरू किया गया है, ठीक है। तो सबके इकाई अंक पर आपको पांच दिख रहा है, यूनिट डिजिट पांच है, तो आप क्या कर दो बाबू, पांच का स्क्वायर पच्चीस लिख दो। इसमें भी पांच है, पांच का स्क्वायर पच्चीस लिख दो। इसमें भी पांच है तो पांच का स्क्वायर पच्चीस लिख दो। उसके बाद करना क्या है कि इस पांच के अलावा इस प्रश्न में और क्या है सर, एक है, क्योंकि पंद्रह का स्क्वायर में पांच का स्क्वायर हमने पच्चीस लिख डाला, इसके अलावा एक है तो एक के बाद गिनती में क्या आता है सर, दो आता है। टेबल में जो आप टेबल पढ़ते हो, वन वन जा वन, टू टू जा वन, टू जा टू, वन थ्री जा थ्री, या one two three four five six seven eight करते हैं, तो एक के बाद वन के बाद टेबल में क्या आया, दो। तो जो संख्या गिवन हो उसको अगली गिनती में आने वाली अगली संख्या से गुना कर दो, एक कम दो, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये दो है, दो के बाद टेबल में तीन, दो तीन छः, अगली संख्या से गुना, पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये कितना है, तीन है, टेबल में तीन के बाद चार, तीन चक बारह, पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये टेबल में चार है तो चार के बाद क्या आता है टेबल में सर, चार के बाद टेबल में पांच आता है, पांच चक बीस। ये पांच है बाबू, पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये भी पांच है तो पांच के बाद क्या होता है, ये नहीं अगला ये क्वेश्चन नहीं देखना, पांच के बाद टेबल में क्या आता है सर, छह आता है, छह पच्चीस तीस। सब लोग कमेंट करके बताइए सीखे या नहीं, हाँ या ना में जवाब दीजिए। ये सात है बाबू, पचहत्तर है तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये सात है ना बाबू, सात के बाद टेबल में क्या आएगा, सत आठ आएगा तो आठ सती छप्पन, पांच है तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये आठ है तो आठ के बाद टेबल में नौ, आठ नमा बहत्तर। ये बाबू देखो पांच है तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये छः है ना तो छः के बाद टेबल में सात आएगा, सात छह भी, अगली संख्या से गुना करेंगे। यहां तक सीखें, सीखे यस या नो में जवाब दीजिए, सब लोग सीखे या नहीं सीखे? बिल्कुल सीख चुके होंगे। अब अगले टॉपिक पर, इसी में थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हैं। जैसे मान लीजिए सीखे ना, हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, क्या बात है। अब मान लीजिए हमने पंचानवे छोड़ दिया था, पंचानवे का स्क्वायर हमने एक, अभी तीन अंक वाला भी सिखाएंगे, सुपर MAGIC TRICK बने तो रहिए। 105 छोड़ दिया तो हमने 105 का स्क्वायर किया, हमने 115 छोड़ दिया तो 115 का स्क्वायर, हमने 125 छोड़ दिया। चलिए इतना काफ़ी है क्योंकि दो ही अंक का हम वर्ग सीख रहे हैं, तो एक्स्ट्रा करवा रहे हैं आपको, तीन अंक भी इंक्लूड कर रहे हैं यहाँ पे। देखो बाबू बिल्कुल मजा आ रहा है ना यहाँ पे जुड़ के, लग रहा होगा कि हाँ भाई बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म पे आए हैं, एक बेहतर कॉन्सेप्ट सर प्रोवाइड कर रहे हैं। क्योंकि जिसको बेसिक नॉलेज नहीं पता रहेगा, ठीक है, जिसको बेसिक नॉलेज पता नहीं रहेगा, जिसको छोटी छोटी उड़ान भरनी नहीं आती, वो लंबी उड़ान क्या भरेगा, सिंपल सी बात है। तो यहाँ देखिए पंचानवे का स्क्वायर बाबू सब में पाँच है तो पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, और ये बचा है नौ, नौ के बाद टेबल में दस आता है तो दस नमा नब्बे। सबको आ रहा है समझ में? अच्छा नहीं आ रहा है समझ में, कुछ बच्चों को एक आक जो ही होंगे। देखो करना कुछ नहीं है, पहले इसका स्क्वायर कर देना है, क्लियर, पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये जो बचेगा, यहां देखो ये जो बचा है उसको टेबल में गिनती में जो अगली संख्या है ना, उस गिनती की अगली संख्या से गुना कर देना। तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, जैसे देखो पैंतीस का स्क्वायर हम क्या किए, पहले पांच का स्क्वायर आप लिख दीजिए पच्चीस, लिख दिए, और ये गिन ये कितना बचा, क्योंकि पांच का तो काम हो गया पच्चीस, ये तीन है, तीन के बाद गिनती में क्या आता है, चार आता है, सबको पता है, तो तीन को चार से कर दीजिए गुना, बताइए चार तिया कितना होगा, बारह सौ पच्चीस। यही चीज तो यहां पर लिखा हुआ है बाबू, बस अद्भुत तरीके से। यहां देखो पांच का स्क्वायर पच्चीस और ये दस बचा है, तो दस के बाद गिनती में क्या आता है, ग्यारह, ग्यारह और दस को गुना कर दीजिए, ग्यारह दहे के एक सौ दस। पांच का स्क्वायर हो गया पच्चीस, ये पांच का स्क्वायर पच्चीस, ग्यारह बचा, ग्यारह के बाद गिनती में आता है बारह, बारह गुने ग्यारह करिएगा तो एक सौ बत्तीस है, करके देखिएगा, रोज का काम है, ठीक है। पांच का स्क्वायर हो गया पच्चीस और ये बच गया बारह, बारह के बाद गिनती में आता है तेरह, तेरह गुने बारह करिएगा एक सौ छप्पन आएगा। सीख गए? ध्यान से देखिए, एकदम ध्यान से देखिए, बन जाएगा, एकदम आसानी से बनेगा। जिसको समझ में नहीं आया वो एक बार फिर से वीडियो को स्टार्टिंग से देखिए, हंड्रेड परसेंट समझेंगे, एकदम संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति होगी। आप एक बार वीडियो देखिए, ऑलरेडी हमने इसके ऊपर यूट्यूब पे वीडियो बना रखी है, पर फिर भी एक बार फिर से आपको समझा रहे हैं ताकि आप बेहतर कॉन्सेप्ट आपको मिल पाए, ठीक है। अब चलिए, अब किसी भी दो अंक की संख्या का वर्ग निकालेंगे, उसके बाद तीन अंक वाली संख्या का सीखेंगे, ठीक है। तो अब यहां पर हेडिंग बनाइए, ठीक है, दो अंक की, दो अंक की संख्या का वर्ग, किसी भी दो अंक की संख्या का वर्ग। क्या अद्भुत ट्रिक हम देने वाले हैं, सोच के रखिएगा, क्या बेहतर कॉन्सेप्ट आपको समझाने वाले हैं। किसी भी दो अंक की संख्या का वर्ग, जैसे मान लीजिए एक सिंपल सी संख्या से शुरू शुरुआत करते हैं, तेईस का स्क्वायर, छब्बीस का स्क्वायर, कुछ भी नॉर्मली अभी हल्के हल्के प्रश्नों की शुरुआत कर रहे हैं। फिर हम ले लेते हैं बत्तीस का स्क्वायर। पहले ये हम सिखा दें, ये सब काम आएगा। मैथ पढ़िएगा, मैथ में वर्ग निकालना रहे, बत्तीस गुने बत्तीस करने के लिए फिर पिछला पेज उलटिएगा, लिखिएगा बत्तीस गुने बत्तीस। क्यों टाइम वेस्ट करना, जब SHORT TRICK से हम आपको सिखा रहे हैं, फिर क्यों आप पल्ले में पढ़ा रहे हैं इस चीज़ को।
फोर्टी थ्री का स्क्वायर। चलिए अभी तो हल्के हल्के प्रश्नों को हमने लिया है, फिर धीरे धीरे हम लेवल भी बढ़ा देंगे, ठीक है। हाँ धीरे धीरे क्या करेंगे बच्चों, लेवल को बढ़ा देंगे। आइए तेईस का स्क्वायर करना है। आ, एक ट्रिक आता है, हालांकि उस ट्रिक की कोई आवश्यकता नहीं, बस ध्यान से अगर अपनी निगाहें गड़ा के रखेंगे तो उत्तर हो जाएगा। पहले आप इसका स्क्वायर कर दीजिए जो सबसे लास्ट में, तीन का स्क्वायर। अच्छा वन टाइम वन डिजिट, एक बार में एक ही अंक लिखना है। तो पहले हमने इसका स्क्वायर किया, सर जी तीन का स्क्वायर होता है नौ। अब क्या करिए, इन दोनों को गुना करिए, तीन दूनी छः और इसको भी गुना करिए जो ऊपर में उसको भी, पहला दूसरा, पहले दूसरा का स्क्वायर, तो दूसरा बी है तो तीन, दूसरा तीन है तो तीन का स्क्वायर नौ, फिर तीनों को गुना, दो तिया छः दूनी बारह के दो, क्योंकि एक बार में एक ही अंक लिखना है, वन टाइम वन डिजिट, हाथ में रहा एक, दो तिया छः दूनी बारह के दो, हाथ में रहा एक, और अब बच गया दो, दो का स्क्वायर चार और हाथ में एक था, पाँच सौ उनतीस। समझ में आ गया होगा, वैसे भी सबको पता होता है तेईस का स्क्वायर पाँच सौ उनतीस, लेकिन तीस तक ठीक है, उसके बाद सिंपल सी बात है, जरूरत तो हमारी पड़ेगी आपको। यहाँ देखिएगा, पहले इसका स्क्वायर, छः का स्क्वायर छत्तीस, क्योंकि दो अंक लिख नहीं सकते, एक ही अंक लिखना है। छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, याद रखिएगा हाथ में तीन। फिर तीनों का गुना, छः का स्क्वायर छत्तीस हो गया, फिर तीनों का गुना, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, और हाथ में तीन था, दो छक्की बारह, बारह दूनी चौबीस, तीन सत्ताईस, अभी हाथ में दो है, दो का स्क्वायर चार और हाथ में दो था। सीखे सीखे, यस या नो में जवाब दीजिए, मजा आ रहा है? अद्भुत ट्रिक, हर परीक्षा में काम आएगा, हर जगह आपके लिए एक बेहतर कॉन्सेप्ट साबित होगा। देखो बत्तीस का स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर चार। अब क्या करना है, तीनों को गुना, तीन दूनी छह दूनी बारह, दो का स्क्वायर चार लिख दिया, तीन दूनी छह दूनी बारह के दो, हाथ में रहा एक, और अब इसका स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ और हाथ में एक था, दस चौबीस। मजा आ रहा है, क्या बात है। देखो तैतालीस का स्क्वायर करना है तो पहले तीन का स्क्वायर नौ, तीन का स्क्वायर नौ, हाथ में कुछ नहीं क्योंकि एक ही अंक है, चार तिया बारह दूनी चौबीस के चार, अभी हाथ में दो, और चार का स्क्वायर सोलह, सोलह दो अठारह। परम ज्ञान की प्राप्ति अच्छे से आप समझ पा रहे हैं? नहीं, नोटिफिकेशन जाता होगा, आपने ध्यान नहीं दिया होगा। और हाँ, नोटिफिकेशन जाए या ना जाए, संघर्ष बैच को अगर पढ़ना है तो आप खुद होम के बगल में माई कोर्सेज में 12 बजे से पहले जाकर चेक करिए और 12 बजे के बाद जाकर चेक करिए। अगर नोटिफिकेशन नहीं है फिर भी आप बैठे हैं तो गलती आपकी, हमारी नहीं है, ठीक है। खाने में आपका नोटिफिकेशन नहीं आता होगा, खुद ही भूख लगता होगा, जाते हैं ना खाने। यस या नो? अगर कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर नोटिफिकेशन नहीं आया, तो खाने के लिए भी नोटिफिकेशन आता है, अलार्म बजता ना, भूख लगती है ना, खाते हैं ना, ये काम भी खुद से करें, ठीक है। वैसे हमारे तरफ से जाता है, लेकिन फिर भी इन रियर केस नहीं गया तो फिर आप अपना ध्यान रखिए कि हमको क्लास करना है।
ऑफलाइन वाले सर रोज फोन कर, फोन करके तो नहीं बुलाते होंगे ना कि बाबू आज क्लास है जल्दी आओ, खुद ही जाते हो आप लोग, तो यहाँ भी खुद से ही आना है। चलिए थोड़ा लेवल बढ़ाते हैं। चलिए अगर इतना बनाते हैं वो भी एकदम ट्रिक से, तो फिर क्या चाहिए, ये अद्भुत है आपके लिए। जल्दी उत्तर करिए, बहुत बेहतरीन सवाल। सवाल है बावन का स्क्वायर। पहले बाबू इसका स्क्वायर करना है, दो का स्क्वायर हुआ चार, फिर तीनों को गुना कर दो, पांच दूनी दस, पांच दूनी दस दूनी बीस के जीरो, अभी हाथ में रहा दो, दो का स्क्वायर चार, पांच दूनी दस दूनी बीस के जीरो, हाथ में रहा दो, पांच का स्क्वायर पच्चीस, दो सत्ताईस, सत्ताईस सौ चार आया। बहुत बढ़िया। देखिए बहुत बेहतर कॉन्सेप्ट देंगे, बस बने रहिए, एक बेहतर क्लास आज करवाएंगे। आठ का स्क्वायर होता है चौसठ, पहले इसका स्क्वायर करना होता है ना बाबू, आठ का स्क्वायर चौसठ, हाथ में रहा छः, एकदम ध्यान से सुनना, गड़बड़ नहीं होना चाहिए। आठ का स्क्वायर चौसठ, हाथ में रहा छः, और आठ चक बत्तीस, चलिए ठीक बत्तीस, बत-, तीनों को गुना करना है, तीनों को गुना करना है, आठ का स्क्वायर करने के बाद तीनों को गुना करना है, तो चलिए ठीक बत्तीस, बत्तीस दूनी चौसठ, चलिए ठीक बत्तीस, बत्तीस दूनी चौसठ, और हाथ में छः था, चौसठ छः सत्तर के जीरो, अभी हाथ में सात, फिर चार का स्क्वायर सोलह, सोलह सात तेईस। बिल्कुल सबका सही उत्तर जा रहा है, माही ने गलत उत्तर दिया भाई, ध्यान से माही। देखो छत्तीस का स्क्वायर करना है तो छः, पहले छः का स्क्वायर छत्तीस, छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, ध्यान रखना है कि हाथ में तीन है, छः तिया अठारह या तीन छः अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस और हाथ में तीन था, छत्तीस तीन उनचालीस, अभी भी हाथ में तीन है, तो आप तीन का स्क्वायर करिए, तीन का स्क्वायर नौ, नौ तीन बारह, बारह सौ छियानवे। बिल्कुल ममता पाल ने उत्तर दिया, बहुत बढ़िया। संतावन का स्क्वायर करना है तो पहले सात का स्क्वायर उनचास, सात का स्क्वायर उनचास, हाथ में रहा चार, पांच सत्ते पैंतीस दूनी सत्तर, चार चौहत्तर, हाथ में रहा सात, गति में लाइए पांच का स्क्वायर पच्चीस, सात बत्तीस। थोड़ा गति अपने अंदर एनर्जी लेकर आइए। देखो गति कैसे लाया जाता है, तीन का स्क्वायर नौ, छह तीन अठारह दूनी छत्तीस के छह, हाथ में रहा तीन, छह का स्क्वायर छत्तीस, तीन उनचालीस, इसको बोलते हैं। ये हमारा स्टाइल है, बाकी आपके लिए हम धीरे कर रहे हैं कि बाबू तीन का स्क्वायर नौ, छः तिया अठारह दूनी छत्तीस के छः, हाथ में रहा तीन, छः का स्क्वायर छत्तीस तीन उनचालीस। अगर हमारे स्टाइल से चलिए तो सर चार का स्क्वायर सोलह के छः, हाथ में रहा एक, सच्चक अट्ठाईस दूनी छप्पन, एक संतावन, हाथ में रहा पाँच, सात पच्चीस पैंतीस, पाँच चालीस। ये हमारा स्टाइल है, आपके स्टाइल से सर चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है, हाँ जी एक सेकेंड, ठीक है, चार का स्क्वायर सोलह, हाथ में रहा एक, सात चक अट्ठाईस दूनी छप्पन, एक संतावन, हाथ में रहा पाँच, और आहा मिस्टेक हो गया, रुकिएगा, देखिए हमारे स्टाइल में गलती भी होती है। चार का स्क्वायर सोलह के छः, हाथ में रहा एक, सच्चक अट्ठाईस दूनी छप्पन, एक संतावन, हाथ में रहा पाँच, और सात का स्क्वायर उनचास, उनचास पाँच, चौवन छिहत्तर होगा ये, ठीक है, वहाँ चौवन छिहत्तर लिखा हुआ है कोने में, ध्यान दीजिएगा। हाँ जी चौवन छिहत्तर ही होगा, कोई बात नहीं। उसको कहते हैं, उसको कहते हैं हम लोग गलती से मिस्टेक। दो अंक वाला सीखे या तीन अंक वाला बढ़े, या दो अंक पर और दो तीन प्रश्न और करेंगे, उसके बाद तीन अंक, क्योंकि सौ तक हमें सीखना है ना। एक हम ले लेते हैं बिरासी का स्क्वायर, ये चार पांच प्रश्न और डील कर दीजिए। एक ले लेते हैं पचासी का स्क्वायर, एक हमने ले लिया तिरानवे का स्क्वायर, एक हमने ले लिया छियानवे का स्क्वायर। चार प्रश्न काफी है, उसके बाद दो अंक वाला खत्म हो जाएगा, तीन अंक वाला आ जाएंगे, ठीक है। तो ये बुक मंगवा लेंगे आप लोग, जितना जल्दी हो सके Amazon से मंगवा लीजिए, Link डाला हुआ है, आप यूट्यूब पे भी Link डाला हुआ है, कोई भी वीडियो प्ले करिए, नहीं तो फिर Link की ज़रूरत नहीं है, तो Amazon तो सबके पास रहता है, Amazon और फ्लिपकार्ट, वहाँ पे सर्च करिएगा राहुल सर मैथ बुक। क्या सर्च करना है? राहुल sir math book, okay, यहाँ तक क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया। देखो जी बिरासी का स्क्वायर करना है, कैसे करेंगे बिरासी का स्क्वायर? एक बेहतरीन अद्भुत तरीके से बिरासी का स्क्वायर करना है, बहुत ही सिंपल है। पहले दो का स्क्वायर कर दीजिए चार, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, क्योंकि दो का स्क्वायर चार में कुछ बचेगा नहीं। आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस के दो, हाथ में रहा तीन, और आठ का स्क्वायर चौसठ, तीन सड़सठ, सड़सठ चौबीस आया है किसी का? जी पूजा कुमारी का उत्तर है सड़सठ चौबीस। दूसरा, इसको दो तरीके से कर सकते हैं, एक नॉर्मल, एक नहीं तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस और आठ नमा बहत्तर, ये भी कर सकते हैं। पाँच का स्क्वायर पच्चीस क्योंकि ये शॉर्टकट है, और आठ में अगला जो नंबर आता है नंबर सिस्टम में नौ आता है, नौ अठी बहत्तर, एक ऐसे, वरना अगर आराम से करना है ये इस मेथड पे, तो बाबू पाँच का स्क्वायर पच्चीस के पाँच, क्योंकि यहाँ पर सिंगल डिजिट ही लिखना है ना, हाथ में रहा दो, आठ पच्चीस चालीस, चालीस दूनी अस्सी, दो बेरासी, हाथ में रहा आठ, और आठ का स्क्वायर चौसठ, चौसठ आठ होता है बहत्तर। यही आया था ना, दोनों तरीके से सेम, ठीक है।
जी। तीन का स्क्वायर नौ, तीन का स्क्वायर नौ और नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन के चार, हाथ में पाँच, नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी पाँच छियासी। आ रहा है समझ में? क्या बात है, बहुत बढ़िया। छियानवे का स्क्वायर, छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, नौ छक चौवन दूनी एक सौ आठ और आठ तीन एक सौ ग्यारह हो जाएगा। एक सौ ग्यारह का एक लिखेंगे, हाथ में ग्यारह। देखिए छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, नौ छक चौवन, चौवन दूनी एक सौ आठ और हाथ में तीन था, आठ तीन एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह का सिर्फ एक, हाथ में ग्यारह बचेगा, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। और नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी ग्यारह होगा बिरानवे। ठीक है, तो दो अंक का वर्ग हम निकालने के लिए सीख चुके हैं एक अद्भुत तरीके से। एक बार सब लोग कह दीजिए कि सर बिल्कुल सीख चुके हैं, दोबारा सीखने की ज़रूरत नहीं है और आपके रहते बिल्कुल सीख जाएंगे। ठीक है, तो ये बिरानवे सोलह इस प्रश्न का उत्तर हुआ। अच्छा सतासी उन छियासी होगा ना, हाँ जी छियासी उनचास होना चाहिए, किसी ने छियासी सतासी उनचास करा है जी, हाँ बिरानवे सोलह। तीन अंक वाला शुरू करें, उसी में तो मेन मजा है कि जब तीन अंक की संख्या हो तो वर्ग कैसे फाइंड आउट करेंगे, बहुत अद्भुत तरीके से। मतलब जो बच्चा हमारा ये कैलकुलेशन का ये क्लास देख लेगा ना, उसको एकदम लगेगा कि क्या गणित हम सीख रहे हैं, क्या स्क्वायर सर ने सिखाया, क्या बेहतरीन तरीके से सर ने सिखाया, ऐसा हमारा मानना है। बाकी आपकी क्या मानसिकता बनती है हमारे प्रति वो तो आपको पता होगा। ठीक है, now let's start the three three digit. यहाँ करिए, यहाँ हम हेडिंग हमने बना डाला तीन अंक का वर्ग, तीन अंक का वर्ग। आइए सीखते हैं, कुछ बेहतर तरीके से हम सीखते हैं। तीन अंक का वर्ग, एक सिंपल से प्रश्न की शुरुआत करते हैं। 203 का स्क्वायर, ठीक है, तीन अंक का वर्ग 203 का स्क्वायर। यकीन मानिए इस क्लास के बाद बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बस बने रहिए हमारे साथ। 203 का स्क्वायर करें शुरू, ठीक तो था, हाँ। 203 का जब स्क्वायर हो तब कैसे करना है समझाते हैं हम। पहले क्या करिए कि इसको एक सिंगल स्टेप में रखिए और इन दोनों को साथ रखिए। एक रूल होता है, रूल के अकॉर्डिंग चलना है, ए बी बी सी लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और तीन स्टेप बनाइए, वन टू एंड थ्री। अच्छा, वहां हम लोग लिख रहे थे वन टाइम वन डिजिट, यहां लिख देंगे one step One step two digit, two digit मतलब एक स्टेप में दो अंक को लिखना है। वहां लिख रहे थे वन टाइम वन डिजिट हर बार, लेकिन यहाँ लिख रहे हैं वन स्टेप टू डिजिट, मतलब एक डब्बे में आप दो अंक को लिख सकते हैं, है ना। तीन डब्बा है तो छह अंक को लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये दोनों हमेशा साथ में रहेंगे, यानी ये तीन ना पढ़ के हम इसको जीरो तीन पढ़ेंगे। तो पहले आप इसका स्क्वायर करिए, दो का स्क्वायर चार, चार लिखें या जीरो चार लिखें उससे फर्क नहीं पड़ने वाला है। फिर सबको गुणा कर दीजिए ऐसे किस टाइप में, ये दोनों साथ में रहेगा जब भी रहेगा। अगर यहाँ एक, एक रहता तो इसको एक और तीन ना पढ़ते, इसको तेरह पढ़ते। तो तीन है और ये दो है, दो तिया छः, दो तिया छः, छः दूनी बारह, क्योंकि दो अंक लिख सकते हैं ना। और फिर आप इसका स्क्वायर करिए, तीन का स्क्वायर नौ नहीं लिख सकते हैं, जीरो नौ लिखिए, क्योंकि नौ लिखिएगा तो एक ही स्टेप फिल होगा, पीछे जीरो कर दीजिएगा तो नब्बे हो जाएगा। यानी आपका फाइनली उत्तर आया four one two zero nine, four one two zero nine. सीखे या नहीं सीखे एक बार बताएं हमें। एक एक स्टूडेंट करिए सर चार सौ नौ होगा <laughs> कैसे होगा जी? दो सौ तीन है, तीन अंक, दो सौ तीन गुने दो सौ तीन करिए ना, देखिए आता है इतना। फोन में उठाइए और करके देखिए जरा, कैलकुलेटर वाले एरिया में जाइए और दो सौ तीन गुने दो सौ तीन करके बताइए क्या हमने सही किया है, यस या नो में जवाब दीजिए। अगर एक प्रश्न में, हाँ, अगर एक प्रश्न में समझ नहीं आया तो कोई टेंशन की बात नहीं है, हमें समय दीजिए, आपको हम बेहतर तरीके से समझा देंगे। चार सौ पाँच का स्क्वायर, अभी दस मिनट में एकदम दौड़ना दौड़ना शुरू कर देंगे, आप लोग कहेंगे क्या बेहतर समझाया सर। आप तीन स्टेप बनाइए, ठीक है, कैसे बनेगा तीन स्टेप, वन टू एंड थ्री। ये सब की कोई ज़रूरत नहीं, वो तो सिखाने के लिए इतना करना पड़ता है। ये दोनों हमेशा साथ में रहेगा, दूसरा और तीसरा अंक। अभी जीरो फाइव है, अगर एक पाँच रहता तो एक पाँच ना पढ़ के इसको हम पंद्रह पढ़ते हैं। इसका स्क्वायर यहाँ लिखिए, चार का स्क्वायर सोलह, दो अंक लिख सकते हैं। इसका स्क्वायर आप यहाँ लिखिए, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ठीक है। और अब क्या करना है, इन दोनों को इसके साथ पाँच चक बीस दूनी सोलह चालीस पच्चीस, आंसर देखिए हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं, बस थोड़ा समय दीजिए, टाइम दीजिएगा तब तो ना, कुछ कुछ करने के लिए, कुछ समझने के लिए थोड़ा समय तो देना पड़ेगा आपको। अभी और देखिए, अभी जीरो वाला ही हम जानबूझ कर ले रहे हैं, क्योंकि अगर जीरो वाला आपको समझ में आएगा ना तो आगे की प्रक्रिया आप समझ पाओगे, ठीक है। ओके, ये दोनों साथ में रहेंगे, कंबाइंड रहता है ये दोनों। तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस यहाँ लिख दो, ये जीरो चार है, चार का स्क्वायर सोलह यहाँ लिख दो, और पाँच चक बीस दूनी चालीस यहाँ लिख दो, पच्चीस चालीस सोलह।
अभी और अभी अभी तो कुछ नहीं है। देखो दो सौ, दो सौ को छोड़िए, तीन सौ पर आते हैं। तीन सौ नौ का स्क्वायर, एक दो तीन स्टेप, ये दोनों साथ में रहेगा। तीन का स्क्वायर नौ भी लिख सकते हैं, जीरो नौ भी लिखिएगा, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं, क्योंकि जीरो आगे ही तो लगेगा ना। नौ का स्क्वायर, ये नौ, इसका स्क्वायर यहाँ, इसका स्क्वायर यहाँ, और इसको इसके साथ गुना करिए, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, यानी nine five four eight one, ये आपका उत्तर हो गया। अब बताइए कैसा लग रहा है सीखने के बाद? बिल्कुल गलत ना करें, अच्छे से सीखे, आपको एक बेहतर कॉन्सेप्ट देंगे। उधर मिटाएंगे, इधर सिखाएंगे, इधर सिखाएंगे, उधर मिटाएंगे, एक एक कर करके। दो सौ बारह का स्क्वायर, अब परेशानी बढ़ेगी। ये दोनों एक साथ रहता है, आपको पता है। पहले तो नौ था तो जीरो नौ था तो जीरो नौ, नौ ही पढ़ते थे, लेकिन अब दो अंक हो गया, एक और दो, तो अब इसको बारह पढ़ेंगे। देखो करना क्या है, तीन स्टेप में ध्यान से समझोगे सीख जाओगे, ध्यान से नहीं देखोगे नहीं सीखोगे। एक दो तीन, पहले इसका स्क्वायर करिए, दो का स्क्वायर चार, चार लिखें या जीरो चार लिखें उससे फर्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन ये बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, क्योंकि फिर इसका स्क्वायर करना है इन दोनों का, तो ये दोनों साथ में है ना, कंबाइंड है, क्योंकि देखिए हर बार नीचे लकीर लगा देते हैं, लकीर का मतलब है कि वो कंबाइंड है। यहाँ देखिए बाबू कि बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, और हम यहाँ क्या लिखा है, one step two digit, two digit, मतलब एक स्टेप में दो ही अंक लिख सकते हैं। अब बारह का स्क्वायर आ गया एक सौ चौवालीस, तीन अंक हो गया, परेशानी बढ़ गया। तो अब हम क्या करेंगे कि सर थर्ड स्टेप में जैसे दो का स्क्वायर चार, तो हमने जीरो चार लिख दिया, नहीं भी लिखते चार भी लिखते तो क्योंकि जीरो तो आगे ही था, कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। तो ऐसे कंडीशन में बारह का स्क्वायर जब एक सौ चौवालीस आए तो आप क्या करेंगे, एक सौ चौवालीस ना लिखकर आप सिर्फ चौवालीस लिखेंगे, एक आपके हाथ में रहेगा, ध्यान से सुनिएगा, एक आपके हाथ में रहेगा। और अब इसको इसके साथ बारह दूनी चौबीस या फिर दो गुने बारह, दो गुने बारह चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, ध्यान से बारह दूनी चौबीस, चौबीस गुणा करना है ना इसको इसके साथ, तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, और हाथ में एक था उनचास, यानी four four nine four four करके देख लीजिए, दो सौ बारह गुने दो सौ बारह, एक बार करके देख लीजिए कि आया है आंसर या नहीं, फिर बताइएगा आप हमें। देख लीजिए एक बार करके कि हमने जो बताया है वो है या नहीं। Four four nine four four phone से करके देख लीजिए, कैलकुलेटर से, हंड्रेड परसेंट आपका उत्तर यही होगा। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करें। आ, तीन सौ पंद्रह का स्क्वायर करिए, ये दोनों साथ में रहता है, याद रखिएगा। तीन step, one step, maximum two digit, और मिनिमम भी टू ही होगा, सही है? ओके। तीन का स्क्वायर नौ, क्योंकि इसका स्क्वायर करना है जीरो नौ। पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, कोई बात नहीं भाई, दो सौ पच्चीस होता है, हम पच्चीस यहाँ लिख देंगे, दो हमारे हाथ में रहेगा। पंद्रह तिया पैंतालीस, क्योंकि इसको और इसके साथ गुना करना है, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस तीन गुने पंद्रह पैंतालीस दूनी नब्बे, और हाथ में दो था बिरानवे, nine nine two two five, नौ सौ बिरानवे पच्चीस। ठीक है, अगर इस तरह की समस्या उत्पन्न हो, पाँच सौ चार तो हमने लिखा भी नहीं, nine nine two two five. एक और जो बहुत बेहतरीन होने वाला है, चार सौ चार सौ पंद्रह का स्क्वायर अगर करना हो, आइए, ये थोड़ा सा सीखने वाला चीज है, ध्यान से देखिएगा वरना ये दिक्कत हो जाएगा आपको। चार सौ पंद्रह में पंद्रह को एक साथ रखेंगे और चार अलग रहेगा, तो चार का स्क्वायर यहाँ लिखना है सोलह, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, लेकिन कोई बात नहीं, हम पच्चीस लिखेंगे, तो पच्चीस लिखने के लिए हमारे हाथ में कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है ना। अभी अभी इस चीज़ को कर भी रहे थे तो दो हो जाएगा। अब इसको इसके साथ गुना करना है, पंद्रह चक साठ, और साठ को इसके साथ गुना करना है एक सौ बीस, और हाथ में दो था, यहाँ हो गया एक सौ बाईस। हमने क्लियरली लिखा है one time one step two digit. Hello, फिर यहाँ पर परेशानी हो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं भाई, पच्चीस तो पच्चीस ही रहेगा, और एक सौ बाईस का लिख दीजिए बाईस, और एक उठाकर इसको भेज दीजिए, क्योंकि एक सौ बाईस हम नहीं लिख सकते, वो सैकड़ा पर था, तो सोलह इसके साथ एक इंक्लूड हो जाएगा, सत्रह बाईस पच्चीस। जी अंजलि जायसवाल ने उत्तर दिया है, बहुत बढ़िया। एक बार आप बताइए कि आज का सेशन कैसा रहा, गुड, बेटर या बेस्ट या अद्भुत, क्योंकि बहुत बेहतरीन क्लास आज हमने आपके लिए करवाया है। लाइक शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर करिएगा।